Hello Friends, आज हम आपको इंगलिस ग्रामर में डिरेक्ट इंडिरेक्ट पार्ट थ्री के अंतरगत इंप्रेटिव सेंटेंस को पड़ाएंगे हमारा पार्ट बन एसेर्टिव सेंटेंस का था और पार्ट टू इंटेरोगेटीव सेंटेंस था यहनि कहते हैं कि इसको imperative sentence उसको हमको समझना पड़ेगा An imperative sentence is a type of sentence that gives, advice, expresses a command, an order, a direction or a request It means imperative sentence एक ऐसा sentence है जिसमें कि advice सला दी जाए Expresses a command, आगया दी जाए, an order, आदेश किया जाए, a direction, कोई निरदेश दिया जाए और a request या निवेदन किया जाए ऐसे बाग के जिनमें आगया, सला, निवेदन, निरदेश, आदिकाव, लेख हो वो सब imperative sentence यानि आगया सुचक बाग के कहलाते हैं एक्जामपल से हम लोग समझते हैं, फर्स्ट एक्जामपल, प्लीज क्लीन यार रूम इसमें आप देखा, इस sentence से ये पता चलता है कि इसमें request किया गया है, निवेदन किया गया है प्लीज क्लीन यार रूम और sentence इसमें कि आगे प्लीज दिया जाए, कैंडली दिया जाए, सर दिया जाए, मैडम दिया जाए तो उससे पता लगता है कि इस sentence में request की गया है, अथाद प्रारतना की गया है, निवेदन किया गया इस sentence में हम देखते हैं कि order दिया गया है, तो ये हमारा क्या हुआ, imperative sentence, आग्या सुचगवक third example में, don't eat too much, हमें ज़्यादा गोजन नहीं करना चाहिए, ज़्यादा मत खाओ, ये advice भी है और order भी है, लेकिन यहाँ पर सबसे ज़्यादा suitable होगा advice fourth हमारा example है, leave this luggage at the gate, इसमें direction दिया गया, यनि निर्देश दिया गया है, कि सामान को gate पर रख दो या छोड़ दो तो one, two, three, four sentences से ये बाद clear होती है, कि ये जो sentences है, वो आपके imperative sentences हैं अब कुछ important points हैं, जिनको हमें याद रखना है imperative sentences के लिए, कुछ important points हैं, इसको आप ध्यान से देखिए नमबर one point, imperative sentences में subject you, वो छिपा रहता है, मतलब understood रहता है, subject you जैसे कि आपने से याँ example में देखा, please clean your room, किससे का जा रहा है, आप से, you means तुम या आप please clean your room, अपना कमरा कृपया साफ करो, इसमें subject कौन सा चिपा हुआ, यू, कहीं subject आपको नजरा रहा है, नहीं हा रहा है, लिकर इसमें चिपा हुआ, ये चीज़ अंडरिस्टोड है तो first point आपको याद रखना है, कि imperative sentences में subject you, चिपा रहता है next point, इसमें mb1, यानि man verb की first form, sentence के प्रारम में होती है, आप में देखा होगा, ये four आपको example दिये हैं, इसमें आप देख रहे हैं, कि clean, come, eat and leave ये verbs हैं, ये कैसी verbs हैं, mb1, first form में, वो sentence के शुरुआत में ही रखी हुई हैं, तो दूसरा point आपको remember रखना है, इसमें mb1, यानि man verb की first form, sentence के प्रारम में होती है थर्ड point आपको याद रखना है, imperative sentence, positive और negative दोनों में हो सकता है, यहाँ आप देखे जरा, जो example लिए थे, first, second and fourth, ये तीनों किसमें हैं, positive में और थर्ड example आपका, negative में ठीक है तो imperative sentence positive और negative दोनों हो सकता है और fourth point है negative sentences में बाग की प्रारंब में do not या don't रखा होता है जो negative sentences है वो जो है आपका don't या do not से प्रारंब होता है देखिए rules अब को समझ लेते हैं किस तरह से imperative sentences को जो है indirect में change करेंगे तो rules number first हम जो हमारी direct speech है उसमें हमें देखना है या प्रात्ना या निवेदन की किया गया है तो said और said to go requested में change कर देते हैं ठीक है किस में change कर देंगे requested में change कर देते हैं said और said to go और उसमें जो reported speech sir है please है madam है kindly याद सब्द हैं उसको indirect बनाते समय हटा देते तो कि इनका sense जो है वो requested में आ चुक है इनको नहीं रखते हैं आपको जब examples बताएंगे तब आपको clear होगा पहले एक नजर किस पर डाल लेते हैं rules पर तो यह हमारा rules number first है rules number second यद आदिस या आग्या दी गई है direct speech में यद आदिस या आग्या दी गई है तो said और said to go commanded या ordered में चेंज कर देते हैं next, third rules यद परामर्स या सला दी गई है तो said और said to go advised में चेंज कर देते हैं fourth यद आपका sentence negative है यानि direct speech में reported speech के अंदर जो sentence रखा हुआ है वो हमारा negative है तो said और said to go forwarded में change कर देते हैं लेकिन इस बात का ध्यान रखते हैं कि forward लगाने पर not हटाएंगे क्योंकि forward का sense negative होता है forward का जो है वो negative निकलता है इसके forward लगाएंगे तो फिर हमको not हटाना पड़ेगा और forward नहीं लगाएंगे तो sense accordingly requested में ordered में या advice में भी change कर सकते हैं लेकर negative sentence तो आप forward में भी कर सकते हैं ठीक है लेकिन इस बात को ध्यान रखते हैं और इस तरह से यह आपके rules हो गई देखिए examples से हम देखते हैं आपने अभी rules पढ़े number one he said to his servants go away at once उसने अपने नौकरों से का तुरंत चले जाओ आपने देखा जब यह आप direct speech को देखते हैं तो उसको पढ़ने के बाद खुद sense आपका निकलता है sense से आप देखेंगे कि इसमें order है कि advised है या request है इस direct speech को देखने से पता चलता है कि इसमें क्या दिया गया है order तो said to को किसमें change कर दिया order he ordered his servants inverted comma remove कर दिया तू लग गया और तू से बर की first one को add कर दिया he ordered his servants to go away at once next example the judge said comma inverted comma call the first witness judge ने कहा कि पहला जो गभा है उसको ले आओ the judge commanded judge क्या करता command आदिस देता है तो said or said to किसमें change हो गया commanded और यह आगया आपका objects में दिया नहीं गया लेकिन third person में मैंने कल भी बताया था आपको किसी को ले देते third person में चाए वो him हो her हो या them the judge commanded them inverted comma to call the first witness third example he said to his friend please lend me your book उसने अपने मित से का किरपया अपनी बुक दे दो तो वो उससे क्या कर रहा है निवीदन कर रहा है request कर रहा है please kindly sir madam तो इससे भी सो होता है कि इसमें request की गई है he requested his friend to land अब यहां जरा देखते हैं किस तरह से pronoun change होते हैं आपको part first में पूरा chart बनवाया बताया उसको आप follow करें me कौन person है first person किसके recording change होगा reporting work की subject recording कौन सा case है me objective case तो he का objective क्या हो जाएगा him तो यहां पे क्या input कर दिया him your your कौन person है second person और possessive case है object recording change होगा इसलिए his का क्या हो जाएगा possessive case his तो पूरा बन गया sentence in direct speech का he requested his friend to land him his book fourth examples देखते हैं he said to his friends कौमा inverted कौमा work hard उसने अपने मित्रों से कहा कठिन परिश्रम करो तो क्या किया advise दी he advised his friends to work hard inverted कौमा कर दें to put कर दें and last example इसको जरा ध्यान से देखें और यह टेट एक्जाम में भी आया कौमा inverted कौमा हटाते हैं उसके जगे तू लगाते हैं क्योंकि do not दिया गया डूनौट को not to में change करते हैं तो अगें तू नहीं लगाएंगा तो किस में चेंज कर दिया not to doctor advise the patient not to eat too much इसी sentence को अगर हम forward लगाने पर बनाएंगे क्योंकि रूस में आपको बताया था अगर negative है तो forward का भी यूज़ करके कर सकते तो कैसे बनेगा the doctor forwarded the patient फिर यह आपको not है वो हट जाएगा inverted comma हटा दिया to लगा दिया not नहीं आएगा to eat too much the doctor forwarded the patient to eat too much आईए आप देखते हैं imperative sentence में कुछ let वाले भी बाग कोते हैं let से start होते हैं लेकिन यह दो प्रकार कोते हैं यह लेट के बाद असे तो यह हमारा sentence let असे प्रारम होता तो उसके कुछ rules है उनको चरा एक में देखते हैं set को proposed में set to को proposed to में प्राट होती है यह reported speech यद रिपोर्टिंग बना का subject third person है तो latest के अस्थान पर देखते हैं यदि second person है तो latest के अस्थान पर indirect बनाते समय you should रखते हैं और यदि first person है तो we should रखते हैं यह किस के स्थान पर जाते हैं latest के स्थान पर inverted comma remove करते हैं और उसकी जगे that लगाते हैं simple scale rules है example से हम लोग समझ लेते हैं he said to me comma inverted comma let us wait for the result इस direct speech में देखा said to rules recording, propose to में change जोगा he proposed to me that लगा दिया हब हम देखते हैं reporting verb का subject है वो he है और he के कौन सा है? third person तो let us के इस्थान पर क्या जाएगा? they should, rules के recording क्योंकि बताया था इदे reporting verb का subject third person तो they should रख देते हैं let us हट जाएगा, उसके जगे क्या रख देंगे? they should, उसके बाद पूरा बैसे ही agitize कर देंगे they should wait for the result next example I said to him let's come to play, I propose to him that we should we should इसलिए आगे क्योंकि reporting verb का subject है वो first person है, इसलिए let's की जगे we should हमने put कर दिया come to play तो पूरा हो गया हमारा indirect speech I propose to him that we should come to play और देखें यह है let वाले बाग, यह लेट के बाद अस नहीं है तो इसके रूल्स इसके रूल्स, इस पकार है कुछ set and set to को sense के according requested, ordered, advised, commanded, formated में change करते हैं, वही पुड़ाने वाले रूल्स हैं जो का imperative sentence सुरूआ तम बता चुके हैं do not को not to में change कर देते हैं inverted comma को remove करके उसके इस्तान पर to लगाते हैं और इसमें इस बात का विसीज ध्यान रखते हैं कि to जब लगाएं तो let नहीं हटेगा बस यह इसमें आपको remember रखना है कि to लगाने पर let हटेगा नहीं और वैसा ही अरूल्स example से देख लेते हैं he said to him comma inverted comma let them free तो इस sentence में आप direct speech में देखा कि order हो रहा है तो said to को किसमें चेंज कर दियो ordered he ordered him inverted comma remove clear to let them free काँकि them जो है वो third person है वो change नहीं होगा next the principal said to the peon comma inverted comma let him come in the principal ordered the peon प्रिंस्पल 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 को क्या करेगा order ordered the peon to let him come in तो इस तरह से आप में देखा हमारा imperative sentences किस तरह से हम डायरेक्शिन डायरेक्ट में चेंज कर सकते हैं इस आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो पसंद आया हो तो प्लीज जरूर सब्सक्राइब करें बैल आइकन को दबाएं और अधिक सदिक शेयर करें लाइक करें जिससे की नूटिफिकेशन आपको मिल सकें थैंक्यू रादे रादे करें